चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं जो हमारी economics की सीरीज चल रही थी, इसका पार्ट नंबर 19। ओके, देखिए आज हम लोग देखेंगे, अगर आप लोग प्रीवियस वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एक आई बटन का लिंक दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करिए जो थ्री डॉट के बगल में आता है। इसके बारे में आप लोग जनरली जानते होंगे। इस पर क्लिक करेंगे तो हमारी पूरी economics की सीरीज मिल जाएगी। इसको देखिए जिसको, जिसमें मैंने आपको एकदम हलवा की तरह economics पढ़ाई है। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं कि आज का हमारा टॉपिक है ब्याज दर। आखिर ये ब्याज दर क्या है और हम कौन सी ब्याज दर की आज बात करने जा रहे हैं, जिस पर बैंक ऋण लेते हैं या फिर हम लोग ऋण लेते हैं। तो आज हम लोग बात करने जा रहे हैं इस ब्याज दर की जिस पर हम लोग लोन लेते हैं, ऋण लेते हैं, उस पर बात करने जा रहे हैं। जैसे एक स्टोरी सुनिए, जैसे ये पप्पू है, ओके, ये पप्पू है, इसको सौ रुपये की ज़रूरत है, इसको सौ रुपये की ज़रूरत है मान लीजिए। अब ये गया बैंक के पास, बैंक से बोला हमको सौ रुपये का लोन दे दो, सौ रुपये का लोन दे दो। अब बैंक ने कहा चलो हम तुमको लोन दे देंगे, लेकिन तुम्हें बदले में हमको ब्याज दर के साथ में ये लौट डालना पड़ेगा। किसके साथ में? एक ब्याज दर के साथ में लौट डालना पड़ेगा। अब बेचारा पप्पू तो पप्पू ही है, पप्पू को पता नहीं कि ये ब्याज क्या है, ये ब्याज दर क्या है। तो बैंक ने कहा कि ब्याज दर एक है, जब तुम हमसे सौ रुपये ले रहे हो मान लीजिए, तो सौ रुपये के साथ में ब्याज दर के साथ में आपको हमको रिटर्न करना पड़ेगा सब कुछ, तभी हम आपको देंगे, तभी तो हमको प्रॉफिट होगा। तो उसने कहा चलो ठीक है, ये दर है, ये कितनी दर हमको तुम्हें देनी पड़ेगी। तो बैंक ने कहा ये बारह परसेंट की दर आपको देनी पड़ेगी, इसके साथ में बारह परसेंट की वार्षिक ब्याज दर से हम आपको ऋण देंगे। तो जो पप्पू है, पप्पू सोचा, पप्पू तो बेचारा पप्पू है, पप्पू सोचा कि बारह परसेंट कहाँ से आ गया। उसने बैंक से पूछ लिया, ओके, कि ये बारह परसेंट भैया तुमने कहाँ से निकाला, रात में तुमको सपना आया क्या? ओके, तो बैंक ने कहा हमें सपना नहीं आया, इसका एक प्रोसेस होता है, उस प्रोसेस के अनुसार हमने निकाला कि आज हमको इतनी की दर से, मतलब इस दर से हमें ऋण देना है। तो यही प्रोसेस हम देखने जा रहे हैं कि कोई भी बैंक होती है वो कैसे डिसाइड करती है कि हमें कितनी परसेंट, कितने परसेंट से हमें ऋण देना है इस महीने। ओके, तो चलिए हम लोग इसी को स्टार्ट करते हैं कि ये जो परसेंटेज है कैसे बैंक डिसाइड करती है और किस ब्याज दर पर हमको लोन दिया जाता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं दो हज़ार दस से पहले, कब? दो हज़ार दस से पहले की बात हम करते हैं। दो हज़ार दस से पहले बैंक इसका उपयोग करती थी, फिर दो हज़ार के बाद से दो हज़ार सोलह तक इसका उपयोग किया, और वर्तमान में जो बैंक है वो इस प्रणाली का उपयोग करती है, मतलब इस प्रणाली के द्वारा वो रेट निकालती है कि कितने रेट से हमें इस महीने में ऋण देना है लोगों के लिए। ओके, तो पहले हम पहले इसकी बात करते हैं नंबर वन की कि ये क्या है और हमने इसको क्यों बंद कर दिया, हमें इसे बंद करने की आवश्यकता क्यों पड़ी, यानी कि इसमें कुछ खामियां होंगी, कुछ कमियां होंगी, तभी तो हमने इसको बंद किया और इसको लागू किया। जब हमने इसको लागू किया तो इसमें भी कुछ कमियां होंगी ना, तभी तो हमने इसको भी बंद कर दिया, फिर हमने अंततः किसको लागू किया, इसको लागू किया। ओके, तो हम इसी को आज देखेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं पी एल आर के बारे में, मतलब इसको इंग्लिश में कहते हैं प्राइम लेंडिंग रेट। ओके, तो मैं आपसे पूछता हूँ, प्राइम लेंडिंग रेट क्या है? इसको हिंदी में कहते हैं प्रधान, इसको बोलते हैं प्रधान ऋण दर। क्या बोलते हैं? प्रधान ऋण दर इसको बोलते हैं। तो आप लोग इसकी हिंदी भी ध्यान रख लीजिए, ओके, क्योंकि कई बार हिंदी भी दे देता है, फिर आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो प्राइम लेंडिंग रेट क्या है? तो आपको बोलना है कि ब्याज दर है। तो मैं आपसे पूछता हूँ कौन सी ब्याज दर है? तो आपको बोलना है एक ऐसी ब्याज दर है जिस पर बैंक ऋण देती है अपने सर्वश्रेष्ठ ग्राहकों को, यानी कि जो सर्वश्रेष्ठ ग्राहक होते हैं उनको क्या देती है? लोन देती है। किस पर? पीएलआर पर। किस पर देती है? पीएलआर पर। किसको देती है? सर्वश्रेष्ठ ग्राहकों को, यानी कि जो सर्वश्रेष्ठ ग्राहक होगा उसी को सिर्फ ऋण देगी। किस पर? पीएलआर पर। तो अब इस सर्वश्रेष्ठ ग्राहक कौन है? आपके दिमाग में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है ना कि आखिर हम सर्वश्रेष्ठ ग्राहक किसे कहेंगे? तो ये सर्वश्रेष्ठ ग्राहक वह व्यक्ति होता है, यानी कि वह ग्राहक होता है जिसका ऋण के क्षेत्र में स्वच्छ इतिहास हो। मतलब इसका क्या हुआ, उसने जैसे सौ रुपये लिया और उसको बताया गया कि आपको ये छः महीने में इसको रिटर्न कर देना है, और उसने इसे छः महीने में रिटर्न कर दिया। और फिर उसने मान लेते हैं कभी उसने फिर से ऋण लिया दो सौ रुपये का और उससे बोला गया कि आपको ये एक साल में इसको रिटर्न कर देना है, यानी कि उसने टाइम से टाइम पर अपना रिटर्न दे रहा है, टाइम पर अपना ब्याज दे रहा है। तो ऐसे व्यक्ति को कहा जाता है कि उसका एक स्वच्छ इतिहास है, यानी कि वो अपने वादे से मुकरता नहीं है। अगर उससे कहा जाता है टाइम से हमको ब्याज देना है तो टाइम से वो ब्याज भी भरता है, टाइम से अपना मूलधन भी देता है। तो ऐसे व्यक्ति को कहते हैं उसका स्वच्छ इतिहास है, ओके। और उसका निश्चित आय का स्रोत भी होना चाहिए, यानी कि अब हम ऐसे व्यक्ति को पैसा दे दें, मानते हैं उसकी एक रुपये भी इनकम नहीं है, एक रुपये भी इनकम नहीं है और इसको एक लाख रुपए दे दिए, तो बेचारा वो रिटर्न कहाँ से करेगा इसको, ओके। तो वो बैंक ये भी देखती है ना कि अगर जैसे किसी की इनकम पचास हज़ार रुपये है, पचास हज़ार रुपये है और इसको हम जैसे दो लाख रुपए भी दे देते हैं और एक साल में इसको वन ईयर में इसको रिटर्न करना है, तो वो आराम से रिटर्न कर सकता है ना, क्योंकि उसके पर मंथ पचास हज़ार रुपये आ रहे हैं ना। इसमें से अगर वो दस दस हज़ार ही रुपये कटाएगा तो वो दस महीने में ही इस एक लाख रुपए को भर देगा, ओके। तो आराम से वो इसको रिटर्न कर सकता है ना। इसी तरह अगर वो बीस बीस हज़ार रुपये रिटर्न करेगा तो दोनों लाख, दो लाख रुपए है उसको भी आराम से पे कर सकता है। तो देखिए इसका क्या है, इसका आय का एक निश्चित स्रोत है ना। तो ऐसे व्यक्ति को जो ये दोनों कंडीशन है जो फुलफिल करता है, नंबर एक उसका स्वच्छ इतिहास हो और दूसरा आय का निश्चित स्रोत हो, तो उस व्यक्ति को सर्वश्रेष्ठ ग्राहक बोलते हैं। क्यों? क्योंकि इसको हम ऋण देते हैं तो इस ऋण के डूबने की स्थिति हो जाती है बहुत कम हो जाती है, यानी कि ये ऋण हमारा मारा जाएगा। बैंक ये सोचती है हम अगर इसको ऋण देते हैं तो हमारा ऋण है वो सुरक्षित है, यानी कि हमको रिटर्न मिलेगा ही मिलेगा, ओके। तो वो इस पर क्या करेगी, कम ब्याज पर दे देगी। वो कहेगी चलो तुम्हें हम आठ परसेंट की ब्याज की दर से दे दे रहे हैं, ओके, क्या करें, आठ परसेंट की ब्याज की दर से दे दे रहे हैं। क्यों? क्योंकि उसको यहाँ पर एकदम सिक्योर है वो कि हमारा पैसा नहीं मारा जाने वाला है, आठ परसेंट का रिटर्न आना ही आना है। अब देखिए क्या हुआ, अब बैंक को क्या होता है, यहाँ पर आप देखिए ध्यान से, इसको 2010 में इसको ख़त्म करना पड़ा। अब 2010 में आरबीआई को इसको क्यों ख़त्म करना पड़ा, आप ये बात सोचिए। देखिए वो यहाँ पर जो सर्वश्रेष्ठ ग्राहक है इनको कम ब्याज पर क्या दे दे रही है, ऋण दे दे रही है, लेकिन अब उसके लिए घाटा भी तो हो सकता है, घाटा भी तो हो सकता है। इस घाटे की पूर्ति के लिए वो ऐसे लोगों पर ब्याज की दर बहुत ज़्यादा बढ़ा देती है जिन पर रिटर्न की संभावनाएं कम होती हैं। जैसे एक किसान है, अब दूसरा एग्जाम्पल सुनिए, एक किसान है, एक किसान है बेचारा, इसकी आय का स्रोत एक तो नहीं है क्योंकि पता चला बाढ़ आ गई, उसकी फसल बेकार हो गई। ओके, अब इसने बैंक से, इसने बैंक से क्या लिया, इसने बैंक से लोन लिया। कितना लोन लिया, मानते हैं इसने एक लाख रुपए लोन लिया। ओके, एक लाख रुपए लोन लिया। अब एक किसान है, इसकी आय कम है, एक किसान है, इसकी आय कम है। अब देखिए क्या हुआ, यहाँ पर बैंक ने जो सर्वश्रेष्ठ ग्राहक थे, जो नौकरी वाले लोग थे, उनको तो कम दर पर दे दिया। अब वो सोच रही है जो हमें हमें घाटा हो रहा है उसकी पूर्ति हम किससे करेंगे, किसान से, मतलब ऐसे लोगों से करेंगे जहाँ से रिटर्न आने की संभावनाएं कम है, जहाँ पर घाटा होने की संभावनाएं ज़्यादा है। तो वो एक इस किसान को जब वो ऋण देगी तो वो ब्याज की दर बहुत बढ़ा देगी, जो इंटरेस्ट रेट होगा ना उसको बहुत बढ़ा देगी। जैसे अब इसको देगी, कहेगी तुम्हें अठारह परसेंट की ब्याज की दर से हमको देना है। अब ये बेचारा इस वैसे ही गरीब किसान है, इसकी आय कम है, है और आय का एक निश्चित स्रोत भी नहीं है, और इस पर एक तो वैसे ही पैसा नहीं बेचारा लौटा पा रहा है, और दूसरा ब्याज की दर भी बढ़ गई। अब वो तो बेचारा वैसे ही परेशान। ओके, अगर इससे भी कम दर पर देता तो हो सकता है किसान लौटा सकता था, लेकिन इसने क्या किया, बैंक ने और रिटर्न बढ़ा दिया, मतलब और जो इंटरेस्ट रेट था उसको बढ़ा दिया, तो ये रिटर्न कैसे कर पाएगा बेचारा, परेशान हो जाएगा ना। तो इससे क्या होने लगा, इस व्यवस्था से क्या होने लगा, जो जो ग्रामीण क्षेत्र था, प्राइमरी सेक्टर था, इसमें इसमें जो ऋण ज़्यादा था, ऋण का रेट बहुत ज़्यादा होने लगा, तो ये सेक्टर नीचे जाने लगा। तो आरबीआई ने कहा ये तो यार गलत बात है, जो जिसकी आय नहीं है मतलब वो गरीब है, तो गरीबों पर इस पर दबाव बढ़ गया ना, इस व्यवस्था से गरीबों पर दबाव बढ़ गया ना, क्योंकि गरीब होगा उसी की आय निश्चित नहीं होगी ना, तो गरीबों पर क्या हो गया, दबाव बढ़ गया। इसीलिए आरबीआई ने इसको खत्म कर दिया। आरबीआई ने खत्म कर दिया। कब खत्म कर दिया, 2010 में। किसको, पीएलआर को खत्म कर दिया। क्यों? क्योंकि बैंक अपना लाभ सुनिश्चित करने के लिए, यहाँ पर मैंने लिख दिया है, लाभ सुनिश्चित करने के लिए अन्य ग्राहकों पर ब्याज की दर बढ़ा देती थी। ओके, और ऐसे कौन लोग होते थे, गरीबी लोग होंगे, क्योंकि गरीबी लोग ऐसे होंगे जिनका बेचारों का स्वच्छ इतिहास नहीं होगा, क्योंकि वो अपना पैसा टाइम पर नहीं भर पाते होंगे, क्योंकि उनकी आय का एक निश्चित स्रोत नहीं है।
तो आप लोग समझ गए क्यों इसको आरबीआई ने ख़त्म किया, क्योंकि इस पर जो बेचारे गरीब हैं उन पर और ज़्यादा परेशानी हो जाती थी उनको। तो इसीलिए बैंक दूसरी व्यवस्था लेके आई, बेस रेट लेके आई। ओके, और बेस रेट है इसको कहते हैं आधार दर, इसको कहते हैं आधार दर। अब इसको कब शुरू किया? इसको आरबीआई ने शुरू किया 2010 में। यानी कि अब कोई भी बैंक ऋण देगी तो वो पीएलआर पर नहीं दे सकती है। 2010 के बाद वो देगी तो किस पे देगी? बेस रेट पर देगी। अब बेस रेट क्या है, इसके नाम से ही आपको समझ में आ रहा है आधार दर, यानी कि एक बेस रेट है, इससे कम पर वो किसी को भी ऋण नहीं दे सकती है। यानी कि यहाँ पर क्या था, सिर्फ कुछ लोगों को जो सर्वश्रेष्ठ ग्राहक थे इन्हीं को कम दर पर बैंक क्या दे रही थी, ऋण दे रही थी। लेकिन यहाँ पर कह दिया भैया सब समान है। आरबीआई ने कह दिया तुम जिसको भी ऋण दोगे समान रूप से दोगे, समान दर पर दोगे, लेकिन इसमें कह दिया तुम किसानों और अपने जो कर्मचारी हैं, बैंक के कर्मचारी हैं, उनको दे सकते हो, इसमें कुछ छूट दे दी। ओके, जैसे अब मैं आपसे पूछता हूँ बेस रेट क्या है, आधार दर क्या है, तो आपको बोल रहा है कि एक ब्याज दर है। क्या है? एक ब्याज दर जिस पर बैंक, जिस पर बैंक सभी ग्राहकों को ऋण देती है। इस पर क्या होता है, सभी ग्राहकों को ऋण देती है, ओके, समान दर पर। लेकिन इसमें एक नोट आप ऐड कर लीजिए, इसमें जैसे कि आरबीआई ने कह दिया बेचारे जो किसान हैं और जो आपके कर्मचारी हैं, जो बैंक के कर्मचारी हैं, जिस बैंक में आप काम करते हो, अपने कर्मचारियों को तुम ऋण देना चाहते हो तो इस बेस रेट से कम दे सकते हो। तो इसमें क्या एक्सेप्शन है, अगर आप किसानों को लोन देना चाहते हो तो इस बेस रेट से कम रेट पर दे सकते हो, अपने कर्मचारियों को देना चाहते हो तो इस बेस रेट से कम पर दे सकते हो, लेकिन और किसी को इससे कम पर नहीं दे सकते। जैसे इसमें इसमें क्या होता था कि सर्वश्रेष्ठ ग्राहकों को बैंक कम पर दे देती थी, तो इसको दूर किया गया और इसमें क्या किया गया, सभी को समान बनाया गया, लेकिन किसानों को और बैंक के जो कर्मचारी हैं उनको छोड़ दिया गया। ओके, क्योंकि जो कृषि है वही कृषि में हम लोग जानते हैं हमें ज़्यादा निवेश की ज़रूरत है, किसानों के लिए ज़्यादा सहायता की ज़रूरत होती है, इसीलिए इसमें एक्सेप्शन रख दिया गया। ओके, अब इसमें इसको कैसे निर्धारित किया जाता है भैया, ये जो बेस रेट है इसको कैसे निर्धारित किया जाता है? बेस रेट को निर्धारित बैंक इसे प्रति माह जारी करती है। नंबर एक, बैंक इसे प्रति माह जारी करती है और इसकी गणना चार आधारों पर की जाती है। जो इसकी गणना होती है वो चार आधारों पर की जाती है और इन्हीं के आधार पर वो गणना करके एक रेट निकालती है कि कितने रेट से हमें इस महीने ऋण देना पड़ेगा। इसमें क्या-क्या शामिल किया गया है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, कई बार पूछा गया है, इसलिए आपको इसको अच्छे से पढ़ना है। इसमें नंबर एक है ऑपरेशनल कॉस्ट, जिसको हिंदी में बोलते हैं परिचालन में होने वाला व्यय। जैसे बैंक है, बैंक का क्या कोई खर्चा नहीं होता है भाई, उसमें इतने सारे कर्मचारी हैं, वो एटीएम्स लगाती है, वो बहुत सारे संस्थान खोलती है। बैंक में जाते हो भैया वो बिल्डिंग की बिल्डिंग का जो रेट रेंट होता है वो भी देती है, बिजली होता है उसका भी कॉस्ट देती है, रिपेयरिंग होता है, बहुत सारे बैंक होते हैं उनके खर्चे होते हैं भाई, तो ऑपरेशनल कॉस्ट होती है, उसको भी इसमें भैया शामिल किया जाएगा, क्योंकि ऑपरेशनल कॉस्ट से क्या हो रहा है, बैंक का खर्चा हो रहा है ना, तो इसको ऐड किया गया। जितना खर्चा होगा चलो हम उसको निकाल देते हैं, उसको भी जोड़ लेते हैं। और साथ में सीआरआर के कारण होने वाली क्षति, यानी कि नेगेटिव रिटर्न ऑन सीआरआर, इसका मतलब क्या हुआ, देखिए सीआरआर क्या है, मैंने आपको बताया था कुल जमा राशि का एक हिस्सा है जिसे बैंक आरबीआई के पास रखती है नगद रूप में, और आरबीआई इसका यूज नहीं करती है। जब इसका यूज नहीं करेगी तो वो इस पर इंटरेस्ट नहीं देगी। क्या नहीं देगी, इंटरेस्ट नहीं देगी। तो इस सीआरआर वाले हिस्से पर बैंक को क्या होता है, घाटा होता है, तो इस घाटे को भी ऐड कर लिया गया। भाई इस घाटे की भी पूर्ति की जाएगी, नहीं तो बैंक अपनी जेब से थोड़ी ना देगी। ओके, तो सीआरआर वाले भी हिस्से को इसमें ऐड कर लिया गया। वांछनीय लाभ, जो प्रॉफिट मार्जिन है उसको भी, यानी कि बैंक को भैया प्रॉफिट भी तो होता है, उस प्रॉफिट को भी देखा जाएगा कि इतना प्रॉफिट आपको हो रहा है, उसको भी ऐड किया जाएगा ना, क्योंकि उसी में से तो हम इस कॉस्ट को घटाएंगे। ओके, और कुल जमा राशि है इस पर होने वाला व्यय, ओके, कॉस्ट ऑफ जो डिपॉजिट होता है उस पर भी आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि जमा राशि होती है उस पर भी हमारा व्यय होता है ना कुछ ना कुछ, उस व्यय को भी देखना पड़ेगा। अब देखिए इसको हमने क्यों समाप्त कर दिया। अब आपके दिमाग में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है ना कि बेस रेट को आखिर हमने क्यों समाप्त कर दिया। अब देखिए बेस रेट को हमने इसलिए समाप्त कर दिया, देखिए यहाँ पर जो रिपो रेट था, जो रिपो रेट था इसका प्रभाव नहीं दिखता था, इसका प्रभाव नहीं दिखता था। मैंने यहाँ पर नोट नहीं किया, आप लोगों को नोट कर लेना है। ओके, देखिए रिपो रेट का यहाँ पर प्रभाव नहीं दिखता था, क्यों? जैसे अब क्या हुआ, रिपो रेट का प्रभाव नहीं दिखेगा तो इसमें कौन सी खराबी वाली बात आ गई। ओके, तो इसमें खराबी वाली बात है। अब आप लोग ध्यान से सुनिए, अब बैंक क्या है, जो आरबीआई क्या है, वो रिपो रेट को कम की, रिपो रेट को कम की, और वो चाहती है इससे ज़्यादा रिपो रेट को कम हो तो लोगों के लिए ज़्यादा प्रॉफिट हो। ओके, लेकिन क्या हुआ, इसमें तो प्रभाव भी नहीं है ना इसका। अब इसका प्रभाव नहीं है तो जब वो अपना रेट निकालेगी, किसी को ब्याज देगी, उपभोक्ता को जब ब्याज देगी तो उसकी जो दर होगी उस पर, उस पर तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा ना, वो तो कम ज़्यादा नहीं होगी ना। तो जो कम ज़्यादा नहीं होगी तो रिपो रेट को कम ज़्यादा करने का मतलब क्या रह गया, तो जो आरबीआई का उपकरण था रिपो रेट, उसका कोई मतलब ही नहीं रह गया यहाँ पर। तो आरबीआई ने कहा यार इससे अच्छा क्या है, वो इस, इससे बेकार बात क्या हो सकती है, इसको ख़त्म करो, हमारे रिपो रेट का प्रभाव ही नहीं पड़ रहा है, जो हमारा टूल है वो यहाँ पर काम ही नहीं कर रहा है, तो हम अर्थव्यवस्था में तरलता को कैसे कम ज़्यादा करें, क्योंकि रिपो रेट क्या है, एक, एक आरबीआई का उपकरण ही तो है जिसके माध्यम से वो अर्थव्यवस्था में तरलता को कम ज़्यादा करती है। इस बारे में आपको बहुत अच्छे से बता चुका हूँ, तो इसीलिए आपको प्रीवियस वीडियो देख के चलनी है। ओके, तो उसने क्या किया, यहाँ पर दूसरा टूल लेके आई, इसके माध्यम से उसने कहा चलो हम दो हज़ार, दो हज़ार छः से इसको समाप्त कर दिया, दो हज़ार सॉरी सोलह से इसको समाप्त कर दिया। फिर 2016 से एक नई व्यवस्था आरबीआई लेके आई। तो मैं इसको क्लियर करता हूँ, फिर इस व्यवस्था को बताता हूँ। तो इस व्यवस्था को क्यों समाप्त किया, तो यहाँ पर आप लोग नोट कर लीजिए कि यहाँ पर जो रिपो रेट था, रिपो रेट था, इसका प्रभाव इसका प्रभाव नहीं दिखता था। ओके, तो अब क्या होगा, जब हमने नई व्यवस्था लागू की तो इसमें हम क्या जोड़ देंगे, रिपो, हम ऐसी व्यवस्था लेके आएंगे ना जिससे रिपो रेट का भी इसमें प्रभाव ऐड हो जाए, प्लस हो जाए। ओके, तो इसमें क्या होगा, सिर्फ रिपो रेट होगा, उसका प्रभाव ऐड हो जाएगा और कुछ ज़्यादा अंतर नहीं है, यानी कि ए वाला और ए वाला लगभग में सेम है, इसमें ज़्यादा अंतर नहीं है। तो मैं आपसे पूछता हूँ एम सी एल आर मतलब marginal cost of fund based lending rate क्या है, तो आपको बोलना है कि ब्याज दर है। क्या है, ब्याज दर। और ये कब शुरू की, की गई, तो आरबीआई ने इसे 2016 से शुरू किया। कब शुरू किया, आरबीआई ने इसे 2016 से शुरू किया। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, वर्तमान में हम इसी का यूज़ कर रहे हैं इसलिए और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये कैसी ब्याज दर है, मैं आपसे पूछता हूँ कैसी ब्याज दर है कि बैंक अपने ग्राहकों को इससे कम पर ऋण नहीं दे सकती। मतलब उसके जितने भी ग्राहक हैं सभी को वो, जैसे उसने 12% निकाल दिया, एम सी एल आर है, जो एम सी एल आर है 12% है, तो वो 12% से किसी भी उपभोक्ता को इससे कम पर ऋण नहीं दे सकती है। बस यहाँ पर एक नोट जोड़ दिया है कि अगर वो किसानों और अपने कर्मचारियां, जो अपने कर्मचारी हैं, बैंक के कर्मचारी हैं, इनको वो ऋण देना चाहती है इस एम सी एल आर से कम पर, तो वो दे सकती है। इनके अलावा और किसी को इससे कम पर ऋण नहीं दे सकती है, चाहे उसका आय का स्रोत हो, चाहे वो अंबानी हो या फिर बिल गेट्स हो, कोई भी लेने के लिए आए उसे इतने पर ही देना ही देना है। ओके, तो इससे कम पर वो और किसी को नहीं दे सकती है। बस एक क्या कहते हैं किसान और दूसरा बैंक के कर्मचारी हैं, उनको छोड़कर। ओके, तो आपको ये समझ में आ गया। और इसका भी हम देख लेते हैं, इसको भी बैंक जो रेट है वो प्रति माह जारी करती है। तो आप लोग देख सकते हैं कि प्रति माह सभी बैंक अपना अपना जारी करती हैं, किन आधारों पर जारी करती हैं, इसमें भी चार आधार हैं, इन्हीं के आधार पर बैंक बताती है कि हम तेरह परसेंट की ब्याज से देंगे या फिर बारह परसेंट की देंगे या फिर पंद्रह परसेंट से ब्याज देंगे, तो वो इसी के आधार पर निकालती है। वो कौन से चार आधार हैं उनको हम देख लेते हैं। तो ये स्टार्टिंग वाले दो हैं वो इसमें देखिए सेम है, दोनों हैं। देखिए ऑपरेशनल कॉस्ट जो मैंने आपको बताई थी सेम है, सीआरआर के, सीआरआर के कारण होने वाली क्षति वो भी है, देखिए सेम है दोनों में। लेकिन जो तीसरा और चौथा है इसको थोड़ा सा ट्विस्टेड कर दिया गया, मतलब थोड़ा सा चेंज कर दिया गया। जैसे इसमें था वांछनीय लाभ मतलब प्रॉफिट मार्जिन था ना, तो इसमें कर दिया गया जो ऋण की परिपक्वता की अवधि के आधार पर ब्याज पर जोड़ा गया लाभ, मतलब प्रीमियम भी इसमें ऐड हो जाता है। जैसे कि हम किसी को ऋण देते हैं ना, तो जब वो परिपक्व होता है तो उस पर जो भी ब्याज बनता है या लाभ होता है तो उसको उसका प्रभाव भी इस पर आ जाएगा। ओके, और साथ में इसमें देखिए चौथा क्या ऐड कर दिया गया, इन्हें आप एकदम घोल के पी जाइए, ये बहुत ज़्यादा बार पूछे जाते हैं, इसीलिए आप लोग इसको नोट कर लीजिए, बार बार देख लीजिए। भले ही आप इसको एक बार भूल जाएं, इसको एक बार भूल जाएं, लेकिन इसको आपको कभी भी नहीं भूलना है। लेकिन इसके कुछ मेन पॉइंट हैं वो आपको याद रहेंगे अगर आपने मेरी स्टोरी सुनी होगी। अभी मैं आपका रिवीजन भी करा दूंगा जिससे आपको एकदम भूलने वाले नहीं हो। ओके, तो टेंशन ना लीजिए। और देखिए चौथा क्या है इसमें, बैंक के पास किसी भी स्रोत से आय धन पर होने वाली, सॉरी, होने वाला सीमांत व्यय। अब देखिए इसमें एक चीज जुड़ गई है, इसमें जुड़ गई है बैंक के पास किसी भी स्रोत से आया धन। इसमें क्या था, इसमें जमा राशि थी। देखिए अब मैं आपको समझा देता हूँ इसमें रिपो रेट कैसे जुड़ गया। देखिए इसमें केवल जमा राशि है और जो रिपो रेट से बैंक ऋण लेती है वो जमा राशि में थोड़ी ना आता है भाई, वो तो उसने ऋण लिया है ना। लेकिन इसमें कह दिया भाई बैंक के पास कैसे भी धन राशि आई हो, कैसे भी, चाहे उसने ऋण लेके लिया हो या किसी से उधार लिया हो, कैसे भी लिया हो, उस पर होने वाला व्यय इसमें जुड़ जाएगा। मतलब अगर उसने रिपो रेट पर, रिपो रेट पर बैंक है उसने आरबीआई से ऋण लिया है, तो इस ऋण लिया है तो इस पर उसका जो भी घाटा होगा तो इस घाटे को भी इसमें जोड़ दिया गया है। इस पर भी तो व्यय हो रहा है ना, उसको जो घाटा हो रहा है, व्यय हो रहा है, तब इस पर घाटा इसको जोड़ दिया तो इसमें क्या होगा, रिपो रेट का भी प्रभाव दिखने लगा ना। रिपो रेट और रिवर्स रिपो रेट है, इसका भी प्रभाव दिखने लगेगा। ओके, तो आपको समझ में आ गया। तो और दूसरा वाला है, अब देखिए जो तीसरा वाला है इसमें बो, बोला गया है कि ऋण की परिपक्वता की अवधि के आधार पर ब्याज पर जोड़ा गया लाभ। तो इसमें क्या होगा, रिवर्स रिपो रेट पर, रिवर्स रिपो रेट पर जब बैंक होगी आरबीआई को ऋण देगी तो उसको थोड़ा लाभ भी तो होगा ना, लाभ होगा या फिर लाभांश होगा या फिर उसको ब्याज मिलेगा, कुछ तो मिलेगा ना, तो इस पर लाभ होगा, तो इसको भी इसमें ऐड कर दिया गया। यानी कि जो तीसरा वाला है इसमें रिवर्स रिपो रेट है, इसको ऐड किया गया है, और इसमें क्या है, रिपो रेट है, इसको ऐड किया गया है। तो देखिए अब इसमें रिपो रेट और रिवर्स रिपो रेट है, दोनों का प्रभाव दिख रहा है ना। इसमें रिपो रेट और रिवर्स रिपो रेट का प्रभाव नहीं दिख रहा था क्योंकि इसमें जमा राशि के द्वारा आया हुआ धन था सिर्फ, ओके। लेकिन इसमें जमा राशि नहीं है, बल्कि किसी भी स्रोत से, चाहे वो ऋण के रूप में ही क्यों ना धन आया हो, उस पर जो व्यय हो रहा है उसको भी जोड़ दिया गया। तो आप लोगों के लिए समझ में आ गया ना कि हम इसको क्यों लेके आए। अब देखिए मैं आपको एक बार समराइज कर देता हूँ, जिससे आप इसको कभी भी भूलने वाले नहीं। पहले मैं इसको क्लियर कर देता हूँ एक बार। देखिए जो पीएलआर था, देखिए पीएलआर था, इस ये क्या थी, एक ब्याज दर थी जिस पर बैंक सर्वश्रेष्ठ ग्राहकों को क्या देती थी, लोन देती थी। देखिए रिवीजन वाला आप लोग स्किप ना करिए क्योंकि ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप इसमें एक दूसरे को कंपेयर कर पाएंगे। जैसे हम एक एक चीज़ पढ़ते हैं ना तो उसमें इतना ज़्यादा हम फोकस नहीं कर पाते हैं, जब हम एक साथ सारी चीज़ें पढ़ते हैं तो हम ज़्यादा अच्छे से कंपेयर कर पाते हैं। ओके, तो पीएलआर क्या है, तो पीएलआर एक ब्याज दर है जिस पर बैंक सर्वश्रेष्ठ ग्राहकों को ऋण देती है और ये ऋण की दर होती है वो कम होती है। ओके, और सर्वश्रेष्ठ ग्राहक किसको बोलेंगे, जिसका स्वच्छ इतिहास हो और निश्चित आय का स्रोत हो। लेकिन आरबीआई ने इसे 2010 में ख़त्म कर दिया क्योंकि इससे सर्वश्रेष्ठ ग्राहक होते थे उनको तो दर कम कर देती थी, लेकिन अन्य ग्राहक होते थे उस पर ब्याज की दर बढ़ा देती थी, जिससे अन्य लोगों पर दबाव बढ़ जाता था।
और उनको इससे क्या होता था, घाटा होता था। तो इसीलिए आर आरबीआई ने इसको क्या कर दिया, समाप्त कर दिया, खत्म कर दिया। फिर आरबीआई ने एक नई व्यवस्था लेके आई जिसे बेस रेट कहते हैं, जिसे 2010 से शुरू किया गया। तो 2010 में इसको समाप्त किया गया और 2010 में एक नई व्यवस्था लेके आई। तो बेस रेट इसको क्या कहते हैं, बेस रेट क्या है, तो ये भी एक ब्याज दर है जिस जिस पर बैंक अपने किसी भी ग्राहक को इससे कम पर ऋण नहीं दे सकती, यानी कि सभी को उसे ऋण इसी पर देना पड़ेगा, बेस रेट पर ही सभी को ऋण देना पड़ेगा। लेकिन नोट कर दिया है आरबीआई ने कि अगर वो किसानों को देना चाहती है या फिर अपने बैंक के कर्मचारी हैं उनको ऋण देना चाहती है तो बेस रेट से कम पर दे सकती है, बेस रेट से कम पर दे सकती है, अदरवाइज और किसी को कम पर नहीं दे सकती है। और जो बेस रेट है ये कब जारी किया जाता है, कितनी बार जारी किया जाता है साल में, तो ये प्रति माह जारी किया जाता है, मतलब एक साल में बारह बार जारी किया जाता है। ओके, और इसकी गणना का आधार क्या होता है, यानी कि सभी बैंकों के लिए अलग अलग होता है। हो सकता है कोई भी कोई बैंक हो उस कोई बैंक हो उसकी परिचालन कॉस्ट ज़्यादा हो, किसी कम हो। अब देखिए कोई होता है एकदम टोटल एसी में अपनी बनाया हुआ होता है बैंक ना, कोई ऐसे नॉर्मली बना लेता है, तो सभी का परिचालन कॉस्ट होगा, ऑपरेशनल कॉस्ट होगी, अलग अलग होगी ना, तो इसीलिए सभी बैंकें अपना अपना जारी करती हैं। आरबीआई ने कह दिया कि आपको ये चार आधार रखने हैं और ये आपको हमें बताने हैं, लेकिन आप अपने अनुसार गणना कीजिए और हमें बताइए कितना रखेंगे, लेकिन इससे कम पर किसी को नहीं देंगे। ओके, इसको समाप्त क्यों कर दिया, क्योंकि इसमें जो रिपो रेट था और रिवर्स रिपो रेट था, इसका प्रभाव इसमें नहीं होता था। ओके, तो ये क्या है, repo rate reverse repo rate क्या है, आरबीआई का एक टूल है, मॉनेटरी पॉलिसी का टूल है, जिसके माध्यम से वो तरलता कम ज़्यादा करती है। ओके, और जब इस उपकरण का इसमें प्रभाव नहीं है तो इसके ये टूल बेकार हो गया ना, तो ये टूल बेकार हो गए और तरलता को कम ज़्यादा नहीं कर पा रहे, इसीलिए उसने बेस रेट को ख़त्म कर दिया और एक नई व्यवस्था लेके आई जिसे एमसीएलआर बोलते हैं। एमसीएलआर को उसने 2016 में शुरू किया है और ये भी क्या है, दोनों ये सेम है, दोनों क्या है, ये सेम है। देखिए यहाँ पर भी ब्याज दर है, मैंने देखिए बिल्कुल सेम लिखा है, यहाँ से यहाँ तक एकदम सेम है। और इसमें जो गणना की जाती है वो प्रति माह, यानी कि इसमें भी देखिए बैंक है इसे प्रति माह जारी करती है, इसे भी प्रति माह जारी करती है, मतलब साल में से बारह बार जारी किया जाता है। इसकी गणना का भी ये दोनों एकदम सेम है, देखिए दोनों एकदम सेम है, दोनों सेम है। तो इसमें क्या है, दो ही चीजें नई ऐड कर दी हैं जो इसमें नहीं थी, रिपो रेट और रिवर्स रिपो रेट था, इसी का प्रभाव इसमें ऐड कर दिया गया, इसके प्रभाव को इसमें ऐड कर दिया गया। देखिए इसमें जमा राशि पर होने वाला व्यय था, जमा राशि पर होने वाला व्यय था, लेकिन इसमें क्या ऐड कर दिया, किसी भी स्रोत से, किसी भी स्रोत से आय धनराशि पर होने वाला सीमांत व्यय। ओके, तो किसी भी धनराशि मतलब ऋण के रूप में भी अगर उसने लिया है तो यानी कि रिपो रेट पर उसने ऋण लिया होगा तो वो भी ऐड हो गया ना। और जो ब्याज है, मतलब जब बैंक किसी को ऋण देती है तो उस पर उसको ब्याज भी तो मिलता है, तो ब्याज से होने वाला लाभ, जैसे वो रिवर्स रिपो रेट पर अगर आरबीआई को लोन दी तो उसको लाभ भी तो होगा, तो उस लाभ को भी इसमें ऐड कर दिया गया। मतलब यहाँ पर रिवर्स रिपो रेट को ऐड कर दिया गया, यहाँ पर रिपो रेट को ऐड कर दिया गया। इसीलिए एमसीएलआर का वर्तमान में यूज़ किया जाता है और इसके माध्यम से वो क्या देती है, सभी ग्राहकों को, बैंक सभी ग्राहकों को ऋण देती है और इसी का वर्तमान में यूज़ किया जाता है। ओके, तो आपको समझ में आ गया पीएलआर, बीएस और एमसीएलआर क्या है। ओके, तो चलिए मैं इस वीडियो को यहाँ पर ही फिनिश करता हूँ। अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो बताइए, मैं दोबारा इस वीडियो को बना दूंगा। ओके, क्योंकि ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड इसलिए हो गया क्योंकि ये काफ़ी लंबा ये लेक्चर शायद हो गया, कितने मिनट का हो गया यहाँ पर तो दिख नहीं रहा है लैपटॉप पर। लेकिन इस वीडियो को अगर आपको पसंद आया तो लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। वैसे तो मैं आपको इतना ईजी वे में समझाता हूँ, आपको कभी भी कन्फ्यूज़न नहीं होने वाला है। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप बेझिझक पूछिए, टेलीग्राम पर मुझसे ज्वाइन होइए, व्हाट्सएप पे ज्वाइन मत होइए। अगर व्हाट्सएप पे ज्वाइन होते हैं तो मैं वहाँ पर हो सकता है कि मैसेज ना करूँ, क्योंकि व्हाट्सएप सभी लोग चलाते हैं। अब सभी लोग चलाते हैं तो सभी लोग मुझे मैसेज करने लगते हैं, ईजिली उस पर ऐड हो जाते हैं, तो मुझे परेशानी होने लगती है। इसलिए मैं टेलीग्राम पर रहता हूँ, वहाँ पर टेक्स्ट होते हैं, सारा स्टडी मटेरियल मिलता है आपको, न्यूज़पेपर भी मिलता है, सब कुछ मिलता है, तो मुझसे वहाँ पर ज्वाइन हो गया। अगर आपको लिंक चाहिए टेलीग्राम का तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, कमेंट बॉक्स में अगर आपको नहीं दिख रहा है तो मुझे कमेंट करिए, मैं आपको सेंड कर दूंगा। ओके, तो आप लोग व्हाट्सएप चाहे भले ही अनइंस्टॉल कर दीजिए, टेलीग्राम को इंस्टॉल करिए अगर आप लोग सीरियसली होकर के पढ़ना चाहते हैं। और मैं हमेशा आप लोगों के साथ हूँ, अच्छे से पढ़ाई करिए। चलिए मैं इस वीडियो को यहाँ पर ही फिनिश करता हूँ।